So guys finally India में लॉन्च हुआ है Redmi twelve four G और Redmi twelve five G। तो यहाँ पे गाइस आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गए, इस फोन को खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए, और सबसे बड़ा कंफ्यूजन फोर जी वाला खरीदे या फिर फाइव जी वाला खरीदे, और इसका अल्टरनेटिव स्मार्टफोन भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो पूरा देखना गाइस, बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। सबसे पहले गाइस पूरी स्पेसिफिकेशन बताता हूँ जो कि एकदम शॉर्ट में होगा। दोनों फोन में सेम स्पेसिफिकेशन है, जहां पे भी डिफरेंस होगा मैं आपको वहां पे बता दूंगा। वो सिक्स पॉइंट सेवन नाइन इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा with ninety hertz higher refresh rate. तो गाइस यहाँ पे रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल रहा है। प्राइस मैं आगे बताऊंगा, काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे गाइस आप लोगों को दोनों ही फोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा। फोन अठारह वॉट का चार्जिंग सपोर्ट करता है, इन the box बाईस वॉट का चार्जर देखने को मिलेगा। यहाँ पे गाइस फोर जी वाला है जो Redmi twelve four G, उसमें हम लोगों को देखने को मिलेगा MediaTek की तरफ से आने वाला MediaTek Helio G eighty eight processor, जो कि MediaTek की तरफ से। और जो फाइव जी वाला फोन है Redmi twelve five G, उसमें हम लोगों को देखने को मिल रहा है Snapdragon four Gen two. Guys Snapdragon four Gen two two जो है उसमें साढ़े चार लाख से साढ़े चार लाख के अप्रॉक्स अंतुतु स्कोर आता है, जो कि काफ़ी अच्छा अंतुतु स्कोर है। तो थ्रोटल टेस्ट वगैरह इसमें अच्छा देखने को मिला। सम टाइम बहुत ज़्यादा रेगुलरली चेक करने के बाद थोड़ा सा थ्रोटल जो है वो बेकार देखने को मिला। तो ऐसा कि अगर हर स्मार्टफोन के साथ करें तो उसका जो है परफॉर्मेंस डिक्रीज होता है थ्रोटल टेस्ट में, अगर रेगुलर करते हैं, लगातार करते हैं नॉन स्टॉप। कैमरा की बात करते गाइस, जो Redmi twelve four G वाला है उसमें हम लोगों को देखने को मिलेगा ट्रिपल कैमरा, मतलब इस फोन में वाइड एंगल कैमरा है, पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा, आठ मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और दो मेगापिक्सल का डेप्थ या फिर मैक्रो जो भी है। इस यहाँ पे जो फाइव जी वाला फोन है like Redmi twelve five G, इस वाले फोन में हम लोगों को देखने को मिलेगा पचास मेगापिक्सल का कैमरा और साथ में दो मेगापिक्सल का कैमरा। सिर्फ दो कैमरा है दोनों फोन में। फ्रंट में आठ मेगापिक्सल का मिडिल पंच होल के साथ सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। प्राइस की बात करते हैं यहाँ पे गाइस, जो Redmi twelve four G है उसका जो वेरिएंट है चार एक सौ अट्ठाईस आपको मिलेगा दस हजार रुपए में, और जो Redmi twelve five G है उसका जो वेरिएंट है चार एक सौ अट्ठाईस उसका प्राइस है ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, मतलब बारह हजार रुपए। जो भी प्राइस मैंने आपको बताया उसमें से एक हजार रुपए माइनस कर लेना, क्योंकि आई सी आई सी आई और S B I credit card के साथ एक हजार रुपए का डिस्काउंट है। अगर आपके पास ये कार्ड है तो आपको डिस्काउंट मिलेगा, या फिर कहीं और से अरेंज कर लेना, नहीं तो आपको एक हजार रुपए एक्स्ट्रा देना पड़े। तो ये थे गाइस प्राइस इसका। इस एक बात तो बोलना चाहता हूँ, ये फोन क्यों लॉन्च हुआ है मैं आपको बता रहा हूँ। लाइक जब माइक्रोमैक्स एक फोन लॉन्च किया था ना first time in Note one, तो Redmi ने ना तुरंत अपना एक सेम स्पेसिफिकेशन के साथ थोड़ा सा बेटर कंडीशन में एक फ़ोन लॉन्च किया था और प्राइस भी उसका थोड़ा सिमिलर ही रखा था ताकि मार्केट में कंपटीशन बना रहे। यहाँ पे गाइस लोगों को Lava Blaze five G smartphone याद होगा और कंपटीशन के लिए ये फ़ोन लॉन्च हुआ है। और यहाँ पे मैं एक बात बता रहा हूँ गाइस आप लोगों को, अगर आप फोर जी वाला खरीदने का सोच रहे हो तो प्लीज़ फोर जी मत खरीदना, क्योंकि ज़माना फाइव जी का है और इस टाइम मेरे ख्याल से already most of the cities में फाइव जी अवेलेबल है। तो अगर आप फाइव जी खरीदोगे तो आपको फ्री में इंटरनेट मिल रहा है इस टाइम में, ये प्लस पॉइंट है। लाइक जितने का भी रिचार्ज कराओगे उसके बाद, तो ये अच्छा चीज़ है। तो आज की डेट में अगर आप फाइव जी लेते हो तो मज़े आपको आएंगे और काफ़ी अच्छा स्पीड मिलेगा इंटरनेट का, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ फोर जी वाला लेने का सोच रहे हो तो हमारे पास जो है ना लावा की तरफ से लावा ब्लेज टू आता है, फोर जी वाला है वो भी, और उसमें आपको छः एक सौ अट्ठाईस जी बी देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ज़्यादा रैम और फोन एक हज़ार रुपये कम में ऑलरेडी मिल रहा है तो आप लावा ब्लेज टू की तरफ जा सकते हो। उसमें भी प्रीमियम ग्लास बैक है, सारा कुछ है, तो वो भी आप देख सकते हो। इंडियन ब्रांड है, तो मेरा काम है अल्टरनेटिव बताना, तो मैंने आपको बता दिया। बाकी आप दोनों फ़ोन में से जो लेना चाहते हो ले सकते हो। बाकी अगर आप लावा खरीदोगे तो प्लस इंडियन ब्रांड है, साथ में क्लीन you आई मिलेगा, कोई भी आपको ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेगा, ये प्लस पॉइंट है। अब गाइस यहाँ पे फाइव जी वाले की तरफ से आ जाते हैं, क्योंकि मैंने मना कर दिया है फोर जी वाला मत खरीदना, लेकिन अल्टरनेटिव है लावा ब्लेज फाइव जी स्मार्टफोन। और एकदम लेटेस्ट न्यूज़ है, मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ और लावा का नाम भी इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अगर आप लावा ब्लेज फाइव जी लेना चाहते हो तो अभी आठ एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट इसका आ गया है, तो आप खरीदना चाहते हो तो ये फ़ोन आपको मिलेगा मात्र चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, क्योंकि जो फर्स्ट सेल ऑफर इसमें पाँच सौ रुपये ऑफ रखा गया है। बाकी इसका जो प्राइस है वो पंद्रह हज़ार रुपये रखा गया है, मतलब चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो आप लोगों के लिए मेरे ख्याल से पाँच सौ या छः सौ रुपये का डिस्काउंट है, और कार्ड वार्ड ऑफर नहीं है, स्टार्टिंग वाला डिस्काउंट है, और लावा हमेशा देता है अपने प्रोडक्ट के साथ। तो अगर आप इंडियन ब्रांड की तरफ जाना चाहते हो तो और आपको अच्छे रेट में यहाँ पे जो है आठ एक सौ अट्ठाईस का मज़ा देखने को मिलेगा, तो आप देख लेना। बाकी ये जो फ़ोन है इसमें गाइस कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपका बजट लाइक आप दस बारह हज़ार रुपये देना चाहते हो और आपका बजट इतना ही है और आपको फाइव जी के मज़े चाहिए, चाहे आप लावा ब्लेज खरीदो या फिर ये रेडमी वाला खरीदो, पसंद आपकी है, बट यहाँ पे जो भी फ़ोन आप खरीदोगे तो अगर आपका मेन मोटिव या फिर मेन पर्पस है आपको फाइव जी यूज़ करना है तो डेफिनेटली गाइस आप ये फाइव जी फ़ोन खरीद सकते हो, क्योंकि गाइस इस फ़ोन में आपको और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं मिलेगा। एक प्लस पॉइंट, अगर आप फाइव जी फ़ोन खरीदते हो तो एक्सपीरियंस अच्छा मिलेगा, और फाइव जी फ़ोन का जो प्रोसेसर होता है वो फोर जी फ़ोन से बेटर होता है, तो आपको थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा विथ फाइव जी। तो अगर आपको परफॉर्मेंस प्लस फाइव जी का एक्सपीरियंस चाहिए तो डेफिनेटली गाइस आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हो। बाकी लुक और डिज़ाइन सब्जेक्टिव है, इस फ़ोन को खरीदना चाहते हो तो मैंने आपको क्लियरली बता दिया, क्योंकि यहाँ पे कैमरा वैमरा आपको बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं मिलेंगे, बट काम चलाऊ तो आराम से देखने को मिलेंगे। अगर आप ऑफिस बॉय हो, लाइक आपके आपको एक नॉर्मल यूज़ के लिए एक स्मार्टफोन चाहिए और रेडमी ब्रांड आपको पसंद है तो डेफिनेटली गाइस आप Redmi twelve five G वाला फ़ोन आराम से खरीद सकते हो। फोर जी वाला सोच रहे हो ना तो एक दो हज़ार मिला के फाइव जी वाला खरीदो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.